नमस्काल साथियों चलिए तो इस लेक्चर में हम लोग बात कर लेते हैं एक महत्फूर एडिटोरियल के बारे में इस संकट को ना गवाएं इसके संपा दखें टी एन नाइनन जुलाई सेप्टमबर तीमाही में सकल घरैलूदपात यानि की जीडीपी मैं बिद्धी दर पि चौकाती नहीं क्योंकि आधिकांस बिसेलेसकों ने फहले ही बूरी खबर की असंका जताई थी यह इस पश्ट है कि यदी सरकार अब दो से महिने बाद यानि बजट तक हालात को समालती नहीं है तो जल्ल सुधार की आसा त्याग नहीं होगी अर्थ विवश्टा ऐसे मोड पर है जहां किसी भी दिशा में जा सकती है यदी वित्मंत्री हमारे निर्मला सीता रवन है यदी वित्मंत्री निर्मला सीता रवन के परीक्षन की घड़ी है अनेक बिसलेसकों को कि मोडी सरकार की वर्थी आर्थिक दिख्यतों में परपीडा का आनन दारा है परन्तु इससे आँगे देखें तो आलोचकों को भी यह बताना होगा कि सरकार को क्या करना चाहिए सबसे पहले तो उसे जोटा साहस्त्याक कर यह फिदर्सित करना हवंद करना चाहिए कि सब कुछ नियंतन में है देश की समस्याओं की प्राथमिक वज़य बैसमिक मंदी नहीं है यदि ऐसा होता तो चीन के आकड़े जुलाई सेप्टमबर में 6 पीशदी की विद्धी दर के साथ अंतर इतना नहीं बड़ा होता ना ही बंगलादेश साथ पीशदी से अधिक की दर से विक्सित हो रहा होता इस वहस का भी कोई अर्थ नहीं है यह केबल धीमापन यह वाकई पूरी तरह मंदी आ गई है जब चार तिमाहियों में बिद्धी दर साथ पीशदी से घटकर 4.5 पीशदी हो जाए तो यह मंदी ही है विसले सक हाल तक कह रहे थे कि हालात में जल्दी सुधार आ सकता है लेकिन इसकी आसा मत कीजिए आकणों की परताल की जाए तो मौजूदा तिमाही के आकड़े फिचली से कताई वेहतर नहीं है और पूरे बरस के दोरार विद्धी दर का इस तर मौदी के सत्ता में आने के वाला है याद रहे कि हुआ है दो अंकों की विद्धी और अच्छे दिन की वादे के साथ सत्ता में आये थे मौदी अब तक सरकार अर्थ विवस्था का सबसे तेज बढ़ता हिस्सा रही है लेकिन राजकोसी ये घाटे का पूरे वर्स का लक्च साथ महीने में पार हो जा हाल है वीली खपत कम हुई है डीजल खपत का भी यही हाल है व्यापारी काकड़े गिर रहे है और बीने निर्माड या तो इस्तरे या गिर रहा है खपत या उद्धोगिक मोर्चे पर कोई अच्छी ख़बर नहीं है हर मंदी में एक चक्रिय तत्थ होता है और बाहन छेत की मंदी के खतम होने में इसके कुछ प्रमाड नजर आ रहे हैं परन्तु सच तो यह है कि बैंक रिड में सुधार का जाना हिस्सा इस्चित में नहीं जा रहा है जबकि रिड के वट्टे खाते जाने की गती बड़ी है गैर बैंकिंग वित्तिय कंपनियों खिरड फिरवार में भारी गिवरावट आई कंपनियां अभी तक अपनी वही खाते दुरस्त करने में लगी है जब तक यह अफिक्रिय पूरी नहीं होती नए निवेश की आसा करनी भेमानी है हमें अंगले तीन-चार महिने की अउधी के दौरान इन चक्रिय कारकों के असर करने की अफिक्चा करनी होगी लेकिन इस बीच गहन धाचागत मसलों को हल करने की आवश सकता है किरसी चित में खराव उत्पदक्ता और आपरयाप्त गहरेलू मांग की वुनियादी दिक्कत वनी हुई है इसके लिए कुछ हद तक ग्रामीड चित्रों में लोहों की आये काना बढ़ना भी वज़े है सरकार का कर राजस आधार दिक्कतों से भराए और किसी को पता नहीं है कि कर चित की दिक्कतों को कैसे दूर किया जाए सेवा निर्याद की मजबूती की वज़े से रुफिया ऐसे इस तर्फ रहे जहां भी निर्मार निर्यातक निर्याद बाजार में फित्तीस फर्दा नहीं कर पा रहे सरकारी छित में सुधार की बाद करें तो वहां नाकाम हो रही कम्पनियों के करमचारी को लेकर मामला अटकता है अमानी से रुईया तक और थापर से सुवाश चंद्रा तक एक के बाद एक कारोवारी जिस तरह हत्यार डाल रहे है उससे देश की नामी और दिमियों के विद्धी का वाहग बनने की चंद्रा पर भी सवाल खड़े हो गए ऐसे में सबसे अच्छी सलाह यही हो सकती है कि यह एक ऐसा संकट है जिसे गवाया नहीं जाना चाहिए मौदी सरकार का अब तक का विवार ऐसा रहा है कि मानो वह आर्थिक मौर्चे पर बुरी ख़बरों की अंदेखी कर सकती है और अपने राजनितिक और सामाजिक एजेंडों के साथ आंगे बढ़ सकती है आंगे ऐसा जारी नहीं रह सकता संकट काल में सरकाल लोगों से अफिक्षा कर सकती है कि वे ब्यापक हित में कुछ वलिदान करें कुछ नहीं करने का खत्रा यह है कि 6 फिस्दिया उससे कम बिद्धी दर आस्वीकार होने के वज़ाए मानक बंच जाती है चलिए मित्रो ते था हमारा आलतिक मंदी से संबंदित आर्टिकल